हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रेखा, आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करती हूं। आज की वीडियो में आप जानेंगे कि vat savitri vrat वाले दिन अगर हमें पीरियड्स आ जाए तब हम इस व्रत पूजा को कैसे संपन्न करेंगे। अगर व्रत से एक या दो दिन पहले हमें पीरियड्स आ जाए तब हम व्रत किस प्रकार से करेंगे। सुबह की पूजा के बाद अगर पीरियड्स आ जाता है तो क्या हमारा व्रत मान्य होगा। इसी तरह से पीरियड्स के कितने दिन बाद हम पूजा कर सकते हैं और क्या पीरियड्स में किया गया व्रत हमारा मान्य होगा या नहीं। पीरियड्स के समय क्या हम सोलह श्रृंगार कर सकते हैं? अगर नहीं कर सकते तो ऐसा कौन सा श्रृंगार है जो पीरियड्स के समय हम कर सकते हैं। आज की वीडियो में संपूर्ण नियम, संपूर्ण जानकारी आप प्राप्त करेंगे। आप सभी से अनुरोध है, अगर आपको जानकारी उचित लगे तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि इसी तरह की महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन आप देख पाएँ सबसे पहले। सबसे पहले मैं बात करूंगी, अगर आपको व्रत से एक दिन, दो दिन या तीन दिन पहले अगर पीरियड्स आ जाता है तब हम क्या करें। अगर आपको तीन दिन पहले पीरियड्स आ जाता है तो ऐसे में आपको केवल मानसिक रूप से व्रत रखना है, आपको पूजा नहीं करनी, क्योंकि शास्त्रों में जब पीरियड्स आया हुआ रहता है तो पांचवें दिन की अवस्था को ही पूजा करने के योग्य बताया गया है। अगर आपको व्रत वाले दिन पांचवा दिन है, आप अच्छे से स्नान ध्यान से निवृत्त होकर अपने बालों को धुलकर आप व्रत पूजा कर सकते हैं। अगर आपको व्रत से दो दिन, तीन दिन या एक दिन पहले पीरियड्स आ जाता है तो ऐसे में आपको केवल मानसिक रूप से व्रत रखना है, आपको पूजा नहीं करनी, आपको किसी भी पूजन सामग्री को हाथ नहीं लगाना है। ऐसे में अगर आपके घर में कोई है तो आप उनसे पूजा करवा लें। अगर आपके घर में कोई नहीं है पूजा करने वाला तो आप केवल मानसिक रूप से व्रत रखें। फ़ोन में या किसी दूसरे के माध्यम से आप सत्यवान सावित्री की कथा आप जरूर सुनें। अगर आप इस तरह से व्रत रखती हैं, शाम तक व्रत के नियमों का पालन करती हैं तो निश्चित तौर से आपका व्रत पूर्ण होगा और आपको आपके इस व्रत का संपूर्ण लाभ प्राप्त होगा। शास्त्रों में मानसिक पूजा सर्वोपरि बताई गई है। अगर आप स्नान ध्यान से निवृत्त होकर अच्छे से शुद्ध होकर मन ही मन सत्यवान सावित्री की कथा का श्रवण करते हैं, ब्रह्मा विष्णु महेश का ध्यान करते हैं तो आपका व्रत निश्चित तौर पर सफल होगा, क्योंकि वट वृक्ष में ब्रह्मा विष्णु और महेश तीनों देवताओं का ही वास बताया गया है। अगर मन ही मन आप उनका स्मरण कर लेते हैं, इस कथा को सुन लेते हैं, तो आपके इस तरह से व्रत रखने का आपको संपूर्ण लाभ प्राप्त होगा। अगर आपको व्रत वाले दिन पांचवा दिन है और आप पूर्ण रूप से शुद्ध हैं तभी आपको व्रत रखना है, तभी आपको पूजन करना है, क्योंकि काफ़ी कन्याओं को, काफ़ी महिलाओं को छः, सात या आठ दिन तक पीरियड्स आता रहता है। तो ऐसे में आपको व्रत वृक्ष को स्पर्श नहीं करना है, नहीं किसी पूजन सामग्री को आपको स्पर्श करना है।
आपको केवल मन ही मन मानसिक रूप से व्रत रखना है। व्रत के नियमों का पालन करते हुए आपको शाम के समय पर आपको अपना व्रत खोल लेना है। इस तरह से संपूर्ण नियम के अनुसार अगर आप व्रत रखते हैं तो आपको इस व्रत का संपूर्ण लाभ भी प्राप्त होता है। इसी तरह से अगले नियम की मैं बात करूं, आप में से अनेकों के मन में ये भी शंका होगी, क्या आज के दिन हम सोलह श्रृंगार कर सकते हैं? क्या हम नई साड़ी, नई चूड़ी, बिंदी, आलता, मेहंदी, महावर, बिछिया, इन सभी चीज़ों का क्या हम प्रयोग कर सकते हैं? तो देखिए, सबसे महत्वपूर्ण नियम है कि अशुद्धि अवस्था में नई साड़ी, नई चूड़ी, नई बिंदी, नई मेहंदी, आलता या महावर, इस तरह की चीज़ों का आपको प्रयोग नहीं करना है। यानी कि आप व्रत वाले दिन जो नई चीज़ें खरीद कर लाए हैं उनको आज के दिन आपको पहली बार प्रयोग में नहीं करना है। जो आप डेली यूज में सोलह श्रृंगार के लिए, जो अपने पति की दीर्घायु के लिए रोज़ाना श्रृंगार करती हैं, उनमें से सभी चीज़ों का आप निसंकोच प्रयोग कर सकते हैं। पहले से यूज किया हुआ आलता भी आप लगा सकते हैं, पहले से पहनी हुई चूड़ियों को आप दोबारा से पहन सकते हैं और जो भी कपड़ा आपने धोकर साफ करके अपनी अलमारी में रखा हुआ है उस साड़ी, सूट या लहंगे को भी आप दोबारा से पहन सकते हैं। आज के दिन अशुद्धि अवस्था में किसी भी नई चीज़ का शुभारंभ करना निषेध बताया गया है। ऐसा करने से हमें कोई ना कोई रोग दोष है वो लगता ही लगता है। आज के दिन आप अच्छे से सिंदूर भरिए, नाक से लेकर पूरी मांग तक आप सिंदूर भरिए और जो भी आप अपने श्रृंगार में पहले से इस्तेमाल करती आ रही हैं उन चीज़ों से आप निसंकोच सोलह श्रृंगार करिए। यह व्रत बिना श्रृंगार के अधूरा ही माना गया है। किसी नई चीज़ का आप प्रयोग ना करें।
और मन ही मन अपने पति की दीर्घायु के लिए, उनकी उन्नति के लिए सत्यवान और सावित्री से आप प्रार्थना जरूर करिए। इस तरह से आपका व्रत है वो संपूर्ण होगा, आपके व्रत का आपको लाभ भी प्राप्त अवश्य होगा। आशा करती हूँ कि इस जानकारी से आप सभी को लाभ प्राप्त होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब जरूर करना। मिलती हूँ इसी तरह की एक महत्वपूर्ण वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय माता।